ओन जय जगदे शहर स्वामी जय जगदे शहर भाक्त जनों के संकट दास जनों के संकट शन में दूर कर ओं जय जगदे शहर ओन जय जगदे शहर भाक्त जनों के संकट शन में दूर करे ओन जय जगदे शहरे जो ध्यावे फल पावे दुख बिन से मन का सुख संपति घर आवे कस्ट मिटे तन का ओन जय जगदे शहरे मात पिता तुम नेरे शरण गहूं मैं किसके तुम बिन और ना दू जा आज करू मैं किसके ओन जय जगदे शहरे तुम पो रण पर मातमा तुम अंतरया में स्वामी तुम अंतरया में पारब्रम्भ परमेश्वर तुम सब के स्वामी ओन जय जगदे शहरे तुम करूना के सागर तुम पालन करता स्वामी तुम पालन करता मैं मू रख खलकामी मैं सिवक तुम स्वामी क्रिपा करो भरता ओंजे जगदेश्व हरे तुम हो एक गोचर सब के प्राण पती स्वामी सब के प्राण पती किस विध मिलू दया मैं दीन बंदू दुख हरता तुम रक्षक मेरे स्वामी तुम रक्षक मेरे अपने हाथ उठाओ अपने शर्ण लगाओ द्वार पड़ा मैं तेरे ओंजे जगदेश्व हरे विशे विकार में तावों पाप हरो देवा स्वामी पाप हरो देवा शर्धा भक्ति बढ़ाओ संतन की सेवा ओंजे जगदेश्व हरे गुरुवार दिवस कथा भगतों सुना शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं गुरुवार दिवस कथा भगतों सुना शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं विष्णों की पूजा क्यों होती हम सारी सभी बतलाते हैं गुरुवार दिवस कथा भगतों सुना शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं पुर्शियंगी राजपी तब के ग्याता पूजन वंदन उनको भाता उनको ना थी संतान कोई मिलिवश को ना पहचान कोई गुरुवार दिवस कथा भगतों सुना शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं तब ब्रम्हा तब को साधा था सुत धर्मी कर्मी मादा था ब्रम्हा बोले तब विश्नु करण वो करके विने समझाते हैं तुम्हार दिवस कथा भगतों सुना शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं तब अंगीरा विश्नु को याद किया प्रगटे देवा पर नाम किया तब विश्नु से मांगी वो संता तब का फल सुनो हो पाते हैं तुम्हार दिवस कथा भगतों सुनो शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं अंगीरा ने भरस पती को पाया जिसने दिधरम को थी काया हर देव उन्ही की शर्ण हुए उनसे ही शिक्षा पाते हैं तुम्हार दिवस कथा भगतों सुनो शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं तब वीरवार शुभदिन है हुआ मिश्नु क्रिपा का मनन हुआ यश शुम्रेधी बल देते हैं पालन पोशन सब पाते हैं तुम्हार दिवस कथा भगतों सुनों शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं तुनों एक कथा ऐसी आती जब गरुड ने विश्नु धान किया उजन वंदन सब ही की नहां चर्णन वो शीष न वाते हैं गुर्वार दिवस कथा भगतों सुनों शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं गुर्वार दिवस को तप साधा विश्नु किरपा का यश मांगा वाहन बन कर वो साथ चले वो मान भी ऐसा पाते हैं गुर्वार दिवस कथा भगतों सुनों शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं तब प्रचलित ये गुर्वार हुआ पूजन विश्नु का सुभ था हुआ तब से गुर्वार को ब्रस्पति संग विश्नु भी पूजे जाते हैं गुर्वार दिवस कथा भगतों सुनों शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं गुर्वार को पूजा आती हैं सुनो महीमा बड़ी ये सुहाती हैं जो विश्नु रूप का ध्यान धरे लक्ष्मी भी सवम आ जाती हैं गुर्वार दिवस कथा भगतों सुनों शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं जद्वे भव ये देने वाला जो सद भाव दिखलाता हैं जो वीरिवार को ध्यान धरे विश्नु की किरपा पाते हैं जो वार दिवस कथा भगतों सुनों शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं पीले ही वस्त्र भाते हैं पीले अक्षत के तिलक करण हर विश्नु प्रसन हो जाते हैं जो वार दिवस कथा भगतों सुनों शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं पीले केलों का भोग लगे इन्हे व्रक्ष कदम भी प्यारा लगे मिवामों तक चरिणों में धरें देखो ये भगत गुण गाते हैं जो वार दिवस कथा भगतों सुना शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं विश्नू का नाम है सुखकारी दिन वीरिवार महिमा भारी प्रिद्वी का सदायू धार किया ऐसा ही ग्रंथ बठाते हैं विश्नू वार दिवस कथा भगतों सुनों शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं यही राम बने यही क्रिष्न बने जगतार ने को अवितार लिये संतों की सदैव ही रक्षा करी यही नारायन कहलाते हैं विश्नू वार दिवस कथा भगतों सुनों शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं शुभ कर्म इन्हें प्यारे लगतें भगतों को सदाये सुख देतें लक्षमी के पती मंगल कारी सबकी ही बात बनाते हैं विश्नू वार दिवस कथा भगतों सुनों शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं बाजन को ये संतान देवे वर देते कन्या को सुख कारी राजस सुख को देने वाले हम मही मावा सब बत लाते हैं विश्नू वार दिवस कथा भगतों सुनों शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं ये दिवस बड़ा फल दाई है कस्टों को हरे सुख दाई है सब कथा कही है ये पावन चर्णों में शीश न वाते हैं विश्नू वार दिवस कथा भगतों सुनों शुभदाई तुम्हे सुनाते हैं कि अर्णों प्लाई प्लषण का मैं व्या है क्लेश सुनाते हैं करते हैं ओ, हरिवेश्णूं की कथा सुनाऊं मंगलकारी बंदन गाउं नारायन वेश्णूं भगवान गल्गूं दास का तुम कल्या ओ, ताता सबके पालन हारे पोशन सब का करने वाले सब की करता बड़े ही माहान पूजी तुम को सकल जाहा ओ, राम बने त्रेता में आए संत मुनी सारे हरिशाए देशी को तार की आए काम सब के राता राजाना ओ, विश्णू काईक रूप कहावे परिशुराम की कथा को सुनावे सुनलू पूरक था का बखान मारा यण जी दिल में ग्यान ओ, सहस्त्र बाहु एक राजा कहाए अभिमाने बड़ा पाप कमाए नर्म का करता नावो मान जगरी सारी थी परिशाद ओ, अगनी देव ने उसे समझाया बोज कराओ था चेताया लोगी जब तुम निच सम्मान जग में बढ़ेगा राजन मान ओ, राजाने तब वचन उचारे जग सारा ये मेरे सहारे तुम में कराओं भोजिता काम जागा तब मने में अभिमान ओ, अगनी देव तब क्रोध में आए ओ, अगनी देव तब क्रोध में आए ज़नी लगा सारा अरस्थान आपनी ऐसा किया रिखान ओ, नगरी महेश्मती जलती जाए अगनी रोश सुनो बढ़ता जाए दूनिया अपन दि लगाते जान जलाओ निकाधी अब अस्तान ओ, रिशिया पव तब शाप था दिन्हा प्रोध था तब राजन पे की हाँ जलती नगरी बनी शमशान निशिवर सब तब लिया था जान ओ, विश्णु धरेंगे जब वबतारा मुनिया पव ने यही उचारा शहर श्क्रवावू के हर लेंगे प्राण यही है इसकारे निदाण ओ, तब ही परशु राम थे जाए ओ, तब ही परशु राम थे जाए संतों की रक्षक परशु राम जिन की आराथे शिव भगवाद ओ, तप की नहां शिव जी को ध्याया शिव से धनुष पिनाक था पाया करदी शिव ने पूरण का भरशाय पे परशु राम ओ, नगरी महिश्मती तप वो धाए खत्रिय सारे मर गिराए नर्म धजा का रखरी आमान नगरी में गूजा जेगा ओ, सैनिक सास्त्र बाहु पठाए परशु राम के पिता को सताए कुझे राश्रम हरनी प्राण वहा नहीं थे परशु राम ओ, क्रोध की अगनी बढ़ती जाए परशु राम तब सहना पाए पिला थरण का तब आहवान दिखता नहीं था कोई रेनी दाए ओ, मात पिता प्रतिशोद लिया तब राजा पापी गरजा था तब मारा पापी की अरे निदान संतो मुनियों का रखा अपमान ओ, ख्षत्रिय वंच का किया संहारा ग्रंथ बताते एक किस बारा सुझे लू आगे कथा का ये ग्यान पर शुराम जी बड़े बलवान ओ, विश्णूने ये रूप था धारा ख्षत्रिय वंच का कुल संहारा गूरण तीन हे सारे रिकां गूंजब जेगा तब जेगां ओ, अत्री जो अपने पथ से भटके काल के ग्रास में वो ही अटके पित्वी में पाया नीच संमान धर्व धजा का बढ़ गया मान ओ, नारायन ही क्रिष्ण कहाए कंस को मारा धर्म बचाए नन्यवारे गिरधारे शां सारे रूप रेने भगवां ओ, गज और ग्राह का बंध छुडाते ओ, गज और ग्राह का बंध छुडाते मुरे ली बजाते मेरे शां सबके मन को भाता ना ओ, नर सीतारा खुब जातारी मीरा भाई, भक्ति स्विकारी सार थी अरजने के भगवां भग तो बोलो राम या शां ओ, रक्षा करन हरी प्रभु जी आए हर युग में सब भक्त बचाए एसे विश्णों शिर भगवां जहु दिशा दूझे एक नाव ओ, महिमा वेश्णूं प्रभु की गाई हितकारे हैं सदा सुखदाए दुखड़ों को हरना महिमा का ग्यान जै विश्णूं ना ना यड़ना जै विश्णूं प्रभु की गवां कथा कहूं गुरुवार की सब सुखों की टेप हरी विश्णों किरपा करें पथ दिखलावे में विश्णों जी की कथा सुनाओं श्री चरणन में शीष नवाओं महिमा जिन की है सुखदाई इतिकारी सब कुफन दाई शंक चक्र और गदा सुहावे गल में कंथी माला वावे रूप कांतिया भामन भाई मुख मंदल जोती अधिकाई हर करता विश्णों मेरे लीला प्रमपार शोभावई लगता भगतो जिन का है श्रिंडार एक नगर की कहूं कहानी रहती जहां थे सेठ से ठानी धन धान देकी कमे नहीं थी मुखदारी जैचाया न देखी लेकिन चिंता एक ही खाए घर में कोई संतान ना पाए गूंजी नहीं थी कोई किल कारी नहीं की नहीं थी अब खुलवारी गई बरस थे बेत गई पाए ना संतान पति पर्नी थे सोचते कब हो पूरणतान सेठानी विश्णू को मनाती पूजन वंदन करती जाती दर्शन करनी मंदिर जाए मिश्णु चर्ण में शीष नाए भूप दीप लैवैद्य दुवावे हरी माती पर तिलक लगावे मेवा और मिश्ठान चड़ाती मिश्णू के लेला नित गाती जोड के करविनती करे सुन लो बारंबार कभी तो करता सुन लेगे मन की करुण पुकार पुजन सेठ को तनिक नभाए वो इसको पाखंड बताए कहता था सब जूटी लीला ना मानू करता की लीला नित ही वो पुजन से रोके सेठानी को आकर टूके प्रोध में आके वो चिल्दाए पुजा तेरी मुझे ना भाए बोले विश्णों जूटे हैं करते नहीं कुछ काम इतनी बरसों तक हमें दीनी ना संता एक दिन क्रोध उसे था आया रोश का बादल था गहराया सेठ कहें मेरे घर से निकलो नहीं तो विश्णों पूजन दज्डो पूजन वंदन कुछ नहीं करना इनसे भाग्ये नहीं सवरना गर चाहती हो इनको भजना घर को मेरी होगा तजना विश्णों पूजन ना तजा घर छोडा ततकाल माया रचते श्री हरी थेल रचावे काल सेठानी इकवन में आई निर्जन वन था वो तो भाई चार पुरुष महा बेटी खोदे सेठानी उन्हें ध्याद से देखे सेठानी तब निकट है आई दशा उन्हें सारी बत लाई बोले वो कुछ काम दिना दो मेरी भी कुछ गुजर चला दो उनकी तरह माटी खोदे दे दिया उनको काम कठिन परेश्रम करती थी लेती नहीं विश्रा काम को बस वो देखे भाले अपने तन को नहीं समाले एक दिन उन भाईयों ने देखा हाथों में उसकी दर्द बड़ा था उसकी हथे ली पर थे चाले भाईयों ने तब हाथ समाले अपनी बहन को घर वो लाए काम वो घर का उससे कराए कठिन परेश्रम को तजकर करती घर का काम बहन थमाना चारों ने दी थी नहीं पहचा चार मुर्खी वो अनाज किलाते कच्चा ही उसको खा जाते से ठानी को तनिक ना भाए आखिर भोजन क्यों नहीं खाए एक दिन वो ज्यादा मंगवाए भाई सोचे ज्यादा ये खाए आठ मुर्थी तब के हु मंगवाया उसने भोजन तुरंट पकाया भोजन सारा बन गया भाई थे हैरान पहली बार भोजन खाया कैसे हुआ ये काम काम वो घर का करती जाती स्वादिष्ट भोजन उनको कराती भाई मिलकर हाथ बटाती संदर रंजन तेव सिखाती जुड़ गया उनका प्रीत का वंधन प्रेम का हावे बड़ा ही पावन भाई बहन का रिष्टा ने भाई हर गर का लीला कुर चाई पती के घर को तज दिया नया जुड़ा परिवार विश्णुहरी की किरपा से महका था संसार इधर सेठ का हाल बुरा था काम नहीं उसका चलता था गई से ठानी सब धन खोया अच ताता था खुद पे रोया विश्णु बैर का ये फल पाया सेठ को निरधन पल में बनाया माया कुछ भी समझ ना आए समय दुरा ये क्यों कर आए भंधा चोपट हो गया रोटी को लाचार अपनी परोई हो गए खोया सब व्यवार एक दिन उसके मन में आया सेठानी को ढूंडने जाओ जहां कई भी मिल जाए वो अपनी दिल का हाल सुआओ शमा मांग कर घर से आओ फिर से अपने घर को बसाओ मिश्णु भक्ती से ना रोखू अपना पूरा फर्ज निभाओ सोच के मन में चल दिया वन को किया प्रस्थान सेठानी न मिले उसे होता था परिशान निर्जनवन में वो भी आया उसने उल भाईयों को पाया भाई वो माटे खोद रहे हड़े सेठ को देख रहे थे सेठ ने सारा हाल सुनाया कैसे उसने दुख था पाया वो भी तब उस काम को करता पुजर बजर से पेट थभरता कठिन परिश्रम करता रहा किया नहीं वेश्रा ठक करकी वो चूर हुआ सुभा से हो गई शाँ भाईयों ने तब सार था जाना पठिन परिश्रम को पहचाना जाने बस की बात नहीं है किया इन्होंने काम नहीं है भाईयों उसको घर तब लाए आदर से आसन पे बिठाए सेठानी भोजन थी बनाई सेठ अभी उस देख न पाई भोजन लेकर आ गई मुख पे घूंगट डाल सबको ठाल परोस रही सेठानी ततकाल जैसे ही सेठ की बारी आई ठाली क्यों कर उठ नहीं पाती ऐसे लगे कोई हाथ को पकड़े सेठानी को विश्णु जी दिखते भाई कहे इन्हें भोजन दे दो सोचती क्यों हो ठाली में डालो सेठानी कहे हाथ न उखता मुझको विश्णु रूप है दिखता विश्णु जी तब प्रगट हुए हो गए सब हैरान भाई सोरे देख रहे घर आये भगवान सेठ ने सेठानी को देखा मांगी शमा सब हाल था पूछा सेठानी तब निर बहाती विश्णु चरण भी शेश लगती सेठ ने भी तब पूजन की ना विश्णु शमा उसको कर दी ना विश्णु जी ने माया रचाई दोनों की ते ध्रस्ती बसाई हरे विश्णु करता मेरे लीना प्रमपार प्रेम बढ़ा खुशिया बढ़े नया बसा परिवार सेठ सिठानी पूजा करते विश्णु जी को नित ही सिमरते पूत्र रतन धन सब घर आया है आगन को था वहकाया भूल रही प्यारी पुलवारी गुजी ममता की किलकारी सेठ सिठानी तब हर शाय विश्णु प्रपा से सुख सब पाये कथा सब पूरण हो गई केरपा करे करतार नारायन विश्णु जोरे मरते रहे भुणार श्री विश्णु के गुरुवार की हम तो कथा सुनाते है नारायन श्री व्रहस्पती को हम सब शीशी जुकाते है दिन गुरुवार है महान व्रहस्पती गुरु करे कल्या दिन गुरुवार है महान व्रहस्पती गुरु करे कल्या एक शहर में एक राजा जो दान पुन्य नित करता था पर उसका वो दान खर्म कोई रानी को ना सरता था एक दिन एक भिख्षुक ब्रामन राजा के द्वार पे आते हैं नारायन श्री व्रहस्पती को हम सब शीशी जुकाते हैं इन गुरु वार है महान ब्रस्पती गुरु करे कल्या रानी बोली सादू से मुझे ऐसा एक बताओ पार धन दौलत और माल खजाना सारा खत्म मेरा हो जाए सुनकर सादूरानी को फिर बहुत घना समझाते हैं नारायन श्री व्रहस्पती को हम सब शीशी जुकाते हैं दिन गुरु वार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या दिन गुरु वार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या धन दौलत के लिये तो दुनिया यत्न अनेकों करती हैं पर तु पगली धन दौलत से क्यून अपरत भला करती हैं रानी बोली दान पुन्य ना मुझको विलकुल भाते हैं नारायन शी ब्रहस्पती को हम सब शीशी जुकाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या साधुने तो उस रानी को बहुत देर तक समझाया पर रानी तो मतीन थी समझ में उस के नाया फिरतो साधु उस रानी को एक उपाय बताते हैं नारायन शी ब्रहस्पती को हम सब शीशी जुकाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या सुन रानी तु गुरुवार को सरधोना कपड़े धोना सरधोना कपड़े धोना राजा की दाढ़ी कटवाना घर चौका लिपवा देना इतना कहके साधु वहां से अंतर ध्यान हो जाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीशी चुकाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या रानी ने ऐसा ही किया जब गुरुवार का दिन आया सर धोया कपडे धोये और धर के चौक को लिपवाया धीरे धीरे रानी के धन धान्य खतम हो जाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीशी चुकाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या दिनु गुरु वारे महामि प्रस्तति गुरु करें कल्या राज छीन लिया शत्रों ने और पास में कुछ भी बचा नहीं किसी नगर में कुटिया बना ली खाने को कुछ राहा नहीं खाने को कुछ राहा नहीं राजा कुछ व्यापार के लिए परदेशों को जाते हैं नारायन शी ब्रहस्तति को हम सब शीशी जुकाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रास्पति गुरु करे कल्या राजा चला गया जब परदेश को लकडी काट के बेच रहा उधर वो रानी और एक दासी पास में ना कुछ खर्च बचा रानी और दासी दोनों के बहुत बुरे दिन आते हैं नारायन शी ब्रहस्तति को हम सब शीशी जुकाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रास्पति गुरु करे कल्या निर गुरुवार है महान ब्रास्पति गुरु करे कल्या रानी बोली तासी से तुम पास नगर में जाना तो वहां पे मेरी बड़ी बेहन है जाके हाल बताना तो दासी पहुची पास नगरवां गजब नजारे पाते हैं नारायन श्री ब्रास्पति को हम सब शीशी जुखाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रास्पति गुरु करे कल्या रानी की जो बड़ी बेहन थी कथा ब्रास्पति की करती कथा ब्रास्पति की करती दासी ने कई बार कहा पर बड़ी तो कुछ भी ना कहती बड़ी तो कुछ भी ना कहती बार बार कहकर दासी के क्रोध नयन भर जाते हैं बार बार कहकर दासी के क्रोध नयन भर जाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीश जुकाते हैं बिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान नौट के वापस आ गई दासी रानी को सब वक्त लाती बाड़ी बेहन में एहंकार है जुट मूठ को समझाती रानी समझी बुरे समय में कोई काम नहीं आते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीश जुकाते हैं बिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान बड़ी बेहन की कथा पूर्ण हुई चलके वो फिर आई थी रानी और दासी दोनों को आ करके समझाई थी प्रहस्पती की कथा में ना तो बोले न उठ पाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीश जुकाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीश जुकाते हैं बिन गुरु वार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान बिन गुरु वार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान इसलिए अब मैं खुद आई हूँ कहो बात क्या है वेहना कहो बात क्या है वेहना किसलिए दासी भेजी थी ये सारी बात मुझे से कहना सारी बात मुझे से कहना रानी और दासी बहना को सारा हाल बताते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीशी चुकाते हैं दिल गुरुबार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान रानी बोली सुन बहना अब भोजन के भी लाले हैं बड़ी बेहन ने कहा बेहन सब ब्रहस्पती करने वाले हैं ब्रहस्पती भगवान बेहन सब के भंडार भराते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीशी चुकाते हैं दिल गुरुबार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान दिल गुरुबार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान रानी बोली मैंने ही खुद अपने धन का हान किया गुरुबार को सब कुछ खरके ब्रहस्पती का अपमान किया ब्रहस्पती का अपमान किया मुझे बताओ ब्रहस्पती जी कैसे खुश हो पाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीश जुकाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या कहा बेहन ने गुरुवार को व्रत पूजन करना बेहना पीले वस्त्र और पीला भोजन पीला दान और पुन्य करना प्रहस्पती हैं बड़े दयालू यूही खुश हो जाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीश जुकाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या बिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या बहना बोली अब तो पास में कुछ भी नहीं है खाने को कहा बहन ने दासी से फिर घर में अंदर जाने को कृपा हो गई ब्रहस्पती की अन घडा इक पाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीशी जुकाते हैं बिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या दासी ने देखा अंदर एक अन का भरा घडा पाया खुश हो कर दासी ने आके राणी को सब बत लाया उस दिन से राणी और दासी व्रत करने लग जाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीशी जुकाते हैं बिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या निन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या गुरुवार को व्रत करती थी ब्रहस्पती देव का करके ध्यान ब्रहस्पती देव की किरपा हो गई बोने लगा उनका कल्यान बीली दाल गुरुचने मंगा ब्रहस्पती को भोग लगाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीशु जुकाते हैं बिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या राजपाट सब वापस मिल गया ब्रहस्पती देव की किरपा से ब्रहस्पती देव की किरपा से तरके व्रत पूजन रानी ने दान किया खुद हाथों से कुए बावडी बाग बगी चे चारों और लग जाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीश जुकाते हैं बिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या बिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या एक दिन रात को सपने मेरा नीन ब्रहस्पती याद किये नारी ने ब्रहस्पती याद किये बोली उनसे मेरे पती को ये भगवान बुला दीजे रात को सपने मेरा जाके ब्रहस्पती चले जाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीष चुकाते हैं बिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्या तेरी पत्नी ने याद किया है थे राजन घर को जाओ थे राजन घर को जाओ छोड के लकडी काटनी अब तुम लोट के अपने शहर जाओ कहके इतनी बात ब्रहस्पती अंतर ध्यान हो जाते हैं नारायल शी ब्रहस्पती को हम सब शीशी जुकाते हैं बिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान सुभा हुई सब छोड के राजा लोट चला घर की राई पाया अपने शहर में जब तो देखा खुश हाली छाई जब राजा अपनी कुटिया के पास पहुँच वो जाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीश चुकाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान कुटिया की जगा महल खड़ा था राजा समझ न कुछ पाया रानी और दासी आई तो सब कुछ उनों ने बत लाया राजा दिल ही दिल में ब्रहस्पती देव को शीश जुकाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीश चुकाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान पाकर अपना राज पाट धन दान्य राजा हरशा दान पुन्य किये खुद राजा ने और राणी से करवाया हर गुरुवार को राजा रानी व्रत्नियम करवाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीष जुकाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान प्रहस्पती की कृपा से फिर रानी को एक पूत्र हुआ रानी को एक पूत्र हुआ धन वैभव और ख्याती बढ़ गई राजा का जग में नाम हुआ उनके भिगडे काम बने जो ब्रहस्पती देव मनाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीष जुकाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान जो भी सच्छे मन से गुरुश्री ब्रहस्पती का ध्यान करें तन मन के सब रोग कटें और धन से भी कल्यान करें लोकेश प्रजापती ब्रहस्पती जी परबली हारी जाते हैं नारायन श्री ब्रहस्पती को हम सब शीश जुकाते हैं दिन गुरुवार है महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान आरे महान ब्रहस्पती गुरु करे कल्यान